Bharat में हर इंसान की जाति के हिसाब से अपनी अलग पहचान होती है और जन्म के साथ ही आपकी एक पहचान बन जाती है। हालांकि कुछ लोग इस जाति व्यवस्था को अच्छा नहीं मानते हैं और कुछ लोग अपनी जाति से खुश नहीं होते हैं। ऐसे में सवाल ये है कि अगर कोई व्यक्ति चाहे तो अपनी जाति बदल सकता है, यानी एक जाति से दूसरी जाति में परिवर्तन कर सकता है, या फिर चाहे तो अपनी जाति को त्याग सकता है, यानी बिना किसी जाति के रह सकता है। तो आज हम आपको बताने की कोशिश करते हैं कि जाति बदलने को लेकर हमारा संविधान क्या कहता है और संविधान के हिसाब से कोई व्यक्ति अपनी जाति में बदलाव कर सकता है या फिर नहीं। साथ ही हम आपको बताएंगे कि कोई व्यक्ति चाहे तो अपनी जाति त्याग भी सकता है या फिर नहीं। तो जानते हैं इन सभी सवालों के जवाब के बारे में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक फैसले में जाति का मतलब बताया है। कोर्ट में इंसाइक्लोपीडिया अमेरिकन के जरिए बताया है कि जाति एक सामाजिक वर्ग है जो स्थिर है और इसमें हर व्यक्ति की मेंबरशिप जन्म से मिल जाती है और जन्म के साथ ही ये तय हो जाती है। इसका मतलब है कि हर एक बच्चा अपने जन्म के साथ ही एक जाति की मेंबरशिप लेकर पैदा होता है। हर जाति के साथ ही उन्हें कुछ परंपराएं का अधिकार मिल जाता है। ऐसे तो जाति बदलने को लेकर संविधान में कोई विशेष कानून नहीं है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के कुछ फैसले पर यह पता लगाया जा सकता है कि जाति में बदलाव किया जा सकता है या फिर नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने जाति को लेकर स्पष्ट किया है कि एक व्यक्ति अपनी जाति में बदलाव नहीं कर सकता है, जबकि वो धर्म में बदलाव कर सकता है। दरअसल जाति एक ऐसी व्यवस्था या फिर वर्ग है जो आपके जन्म से संबंधित है, इसलिए कहा जा सकता है कि आप अपनी जाति कभी भी नहीं बदल सकते हैं। अगर मान लीजिए कोई धर्म बदल लेता है तो उसकी जाति का जवाब ये है कि ये उस व्यक्ति के नए धर्म पर निर्भर करता है। अब ये धर्म पर निर्भर करता है कि वो उस जाति को किस तरह से अपनाते हैं। तो ऐसे में कहा जा सकता है कि धर्म बदलने के बाद भी जाति नए धर्म के आधार पर होती है, लेकिन ऐसे जाति को बदला नहीं जा सकता है। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि भारत में कोई अपनी जाति बदल सकता है या फिर नहीं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तब तक के लिए आप सभी को मेरे तरफ से जय हिंद।